हम लोग बहुत गलती करते हैं, स्टोन्स पहन लेते हैं बिना सूझ के, बिना समझ के या बिना किसी योग्य जेमोलॉजिस्ट या किसी अच्छे ज्योतिष की सलाह के। कई तो लोग कुछ भी पहन के रखते हैं। हमारे सामने कितने केसेस ऐसे आए हैं कि जिनके स्टोन्स हमने उतरवाए हैं और उनका जीवन संवर गया। स्टोन पहन रखे थे इसलिए दिक्कत। भाई आर्थिक तंगी खराब कर रहे हैं, आपकी सेहत खराब करते हैं स्टोन, अगर आप गलत स्टोन पहनते हैं तो। आज हम बात करने जा रहे हैं उन्हीं में से एक स्टोन जिसका नाम है मोती, जिसको इंग्लिश में पर्ल बोलते हैं, जो समुद्र में पाया जाता है और स्पेशली साउथ सी का डीप वाटर पर्ल यदि मिल जाए तो बहुत शुभकारी माना जाता है। कहते हैं अपार पैसा, पद, प्रतिष्ठा सब कुछ देता है, लेकिन यदि गलत लोगों ने, गलत राशि वालों ने या गलत स्थान में बैठे चंद्रमा अगर कुंडली में है उन्होंने धारण कर लिया तो वही नुकसान भी करा देता है। आज उसी की चर्चा करेंगे। वैदिक ज्योतिष के अनुसार रत्नों के अंदर ग्रहों के शुभ प्रभाव जो हैं वो बढ़ाने की क्षमता होती है, अशुभ प्रभावों को दूर करने की शक्ति होती है। साथ ही जो स्टोन्स हैं इनको पहनने के उस ग्रह के प्रभाव को बढ़ाया जा सकता है, लेकिन बता दें बिना कुंडली का विश्लेषण करें कभी नहीं पहनना चाहिए, नुकसान दे सकते हैं, धन की हानि हो सकती है, दुर्घटना हो सकती है। आपने देखा होगा कुछ लोग शौक शौक में रत्न पहन लेते हैं, ये गलत है। मोती जिसका जो संबंध है वो चंद्र ग्रह से है। मोती समुद्र की गहराई में मिलता है, ध्यान रखना। आजकल जो लैब में मोती बन रहे हैं उसका पहनने का कोई फायदा नहीं। सफेद और हल्का पीला भी होता है। सबसे अच्छा जो मैंने अभी बताया साउथ सी का मोती माना जाता है, जो बाजार में महंगा मिलता है। और किन राशियों को बिल्कुल नहीं धारण करना है वो आज ध्यान से सुन लेना। मकर, वृष, तुला और कुंभ राशि के लोगों को मोती कतई नहीं पहनना है, कोई कहे तो भी मत पहनना, क्योंकि इन राशियों के स्वामी से चंद्रदेव शत्रुता का भाव रखते हैं, समझ गए। इसलिए अगर आप चंद्रमा का मोती पहनेंगे, चंद्रमा का स्टोन पहनेंगे तो मानसिक परेशानी होगी, कारोबार में नुकसान होगा, परेशानियां बढ़ेंगी, एंजाइटी बढ़ेगी, डिप्रेशन बढ़ेगा, लोगों से रिश्ते खराब हो जाएंगे। मोती के साथ नीलम और गोमेद, कई लोगों ने, कल की बात है, गोमेद पहना हुआ था किसी ने मोती के साथ, कल उतरवाया हमने उसको, तो बिल्कुल नहीं पहनना है भाई। शनि और राहु के साथ चंद्रदेव का शत्रुता का भाव है, तो ना आपको नीलम पहनना है उसके साथ, ना गोमेद पहनना है। मोती के साथ माणिक्य धारण कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मोती के साथ पुखराज धारण कर सकते हो, कोई परेशानी नहीं है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सिंह लगन वाले बिल्कुल मोती धारण ना करें। चंद्रमा ग्रह इनकी कुंडली में बारहवें भाव के स्वामी होते हैं, अगर धारण करेंगे तो जीवन में नुकसान होगा, जो पैसा कमाएंगे चला जाएगा, बचेगा कुछ नहीं। मोती धारण करते हो तो वैवाहिक जीवन में दिक्कत आ जाएगी। कुंभ लगन वालों को मोती धारण बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि कुंभ लगन से चंद्रमा छठे भाव के स्वामी है, इसलिए मोती धारण करने से आपके शत्रु आप पर हावी हो जाएंगे, अज्ञात भय रहेगा आपके मन में। कुंडली में शनि और चंद्रमा का विषयोग बन रहा है तो मोती बिल्कुल नहीं पहनना है। कुंडली में अगर चंद्रमा नीच का है तो मोती बिल्कुल नहीं पहनना है। अगर इन सब परिस्थितियों के बाद बाकी सिचुएशंस अच्छी है और आप मोती धारण कर रहे हैं तो क्या ध्यान देना है। एक तो इस रत्न को, इस स्टोन को आप सोमवार को पहने, इसे चांदी की धातु में जड़वाकर पहने। साथ ही सोमवार को सुबह पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले भगवान शिव के मंदिर जाएं, वहां जलाभिषेक करें, इसको वहां रखें, पंचामृत में डुबोएं, भगवान शिव का जो शिवलिंग है उससे अर्पित करें, गंगा जल से शुद्ध करने के बाद, और फिर उसको अर्पित करके भगवान शिव को तब धारण करें। पहले उनको अर्पण करें। मैं कहता हूं कुछ भी करें पहले भगवान को अर्पण करें। दूसरी चीज, किसी व्यक्ति की कुंडली में बाकी सब चीजें जो मैंने बताया उनको ध्यान में रखते हुए चंद्रमा कमजोर है तो मोती धारण कर लो, चंद्रमा स्ट्रांग हो जाएगा। मेष, कर्क और वृश्चिक और मीन लगन के लिए मोती बहुत अच्छा है अगर चंद्रमा की स्थिति सही है। चंद्रमा की महादशा होने पर मोती पहनना बहुत अच्छा माना जाता है, लेकिन अगर कुंडली में चंद्रमा नीच का है, शनि और राहु के साथ विराजमान है, तो मोती बिल्कुल नहीं पहनना है। ये आप विशेष ध्यान रखें। ये बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, कोई भी स्टोन पहनते समय गलती ना करें, बस ये ध्यान रखें। आप सभी को शुभकामनाएं, मिलते रहेंगे।